So dear students, let us do the next question. Question कह रहा है two similar thin equiconvex lenses of focal length f each are kept coaxially in contact with each other. तो आपके पास equi convex lens है। Equi convex lens मतलब इनके दोनों curvature R, radius of curvature R है, ठीक है ना। तो इनको साथ में रखा हुआ है अपन ने, दोनों की focal length एफ एफ दी हुई है और इस कॉम्बिनेशन की जो focal length बनती है वो क्वेश्चन बोल रहा है एफ वन बन जाती है। तो इनकी जो कॉम्बिनेशन का focal length है वो एफ वन है। नेक्स्ट स्टेप में क्वेश्चन कह रहा है when the space between the two lenses is filled with glycerine, ये जो इनके बीच में ही जगह है यहाँ पे अगर ग्लिसरीन फिल कर दी जाए, ठीक है ना, जिसका refractive index which है same refractive index mu 1.5 that of glass, तो ये वाला जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है और ये वाला जो ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है सेम है, ठीक है ना। Then equivalent focal length is F two, तो ये जो पूरा सिस्टम बनता है इसकी focal length हो जाती है एफ टू और एफ वन एफ टू का रेशियो पूछ रहा है अपन को, अपन को क्वेश्चन, ठीक है। तो ये वाला जो अपना लेंस बना ना, ये बीच में अपना एक बन गया, बिहेव कर रहा है एक कॉन्केव लेंस के जैसे सिस्टम। तो जो हमारे पास equi convex lens होते हैं ना बेटा, उनकी focal length होती है R upon two into mu minus one. ये मैंने आपको फॉर्मूले लिखवा रखे हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो। Equi कॉन्केव या कॉन्वेक्स लेंस, focal length होती है R upon two into mu minus one, याद होनी चाहिए, लेंस मेकर फॉर्मूला से मैंने आपको सिखाया हुआ है ये। तो R upon two into mu minus one focal length हो गई। इन दोनों की focal length मिला के एफ वन है। फॉर्मूला कैसे बनाएंगे, फॉर्मूला क्या होता है, दो लेंस को जब ज्वाइन करके रखते हैं तो उनकी focal length, equivalent focal length का फॉर्मूला होता है one by F equivalent equals to one by F one plus one by F two, तीसरा चौथा आता तो one by F three and so on चलता रहता। तो एफ इक्विवेलेंट की जगह एफ वन आ गया, one by F one by F two by F बन गया, ठीक है। यहाँ से एफ वन की वैल्यू निकाल ली मैंने, एफ बाई टू आ जाएगी। तो ये एक इक्वेशन आ गई मेरे पास। अब इस केस की बात करता हूँ। <clears throat> देखो इसकी कर्वेचर ये वाली आर है, क्योंकि क्वेश्चन ने बोला है कि equi convex lens है, मतलब कर्वेचर सबकी सेम है, इसकी भी आर है, इसकी भी आर है ये वाली, और इसकी भी ये वाली आर है। अब ये जो अंदर लेंस बना है उसकी कर्वेचर भी तो आर आ रही है, तो वो इन दोनों कॉन्वेक्स लेंस के बराबर है उसकी कर्वेचर। दूसरी बात, ये जो अंदर लेंस है इसका जो, जो मटेरियल है, इसका जो मटेरियल है और जो इनका मटेरियल है वो भी सेम है। तो लेंस की focal length depend किस पे करती है बेटा, लेंस की focal length depend करती है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे, उसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे, सराउंडिंग के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे और उसके रेडियस ऑफ कर्वेचर पे। ये लेंस मेकर फॉर्मूला से अपन ने सीखा हुआ है। तो इन इन तीनों लेंस का, इन तीनों लेंस का आर भी सेम है, म्यू भी सेम है, ठीक है ना। तो इन तीनों का focal length भी सेम होगा। फ़र्क क्या होगा, ये कॉन्केव है और ये दोनों कॉन्वेक्स है, तो इसकी focal length plus F plus F होगी और इसकी माइनस एफ होगी, बस बाकी सब कुछ सेम है इनका। <clears throat> Equivalent focal length F two दी हुई है अपन को, यही वाला फॉर्मूला लगाएँगे वन बाय एफ इक्विवेलेंट, तो one by F two, one by F plus one by F minus one by F dash. अपन को पता है एफ डैश जो इसकी फोकल लेंथ होगी वो एफ के बराबर ही होगी ना, क्योंकि इसका मटेरियल भी सेम है, कर्वेचर भी सेम है एज कॉन्वेक्स लेंस। तो ये अपन ने कॉन्केव लेंस के लिए लिखा है, तो एफ डैश की जगह एफ ही लिख देंगे। तो यहाँ अगर मैं एफ लिखूंगा तो ये दो कैंसिल हो जाएंगे, तो वन बाय एफ टू किसके बराबर आएगा, एफ के, यानी कि एफ टू एफ के बराबर आया। तो एफ टू अगर एफ के बराबर आएगा तो एफ वन और एफ टू का रेशियो चाहिए मेरे को। ये रही एफ वन की वैल्यू, ये रही एफ टू की वैल्यू, दोनों को डिवाइड करो, आंसर आ गया वन बाई टू।